कि दोस्तो आज मैं आपके सामने कबीर दास के दो पद रखोंगा और उन दोनों पदों का आर्थ और महत्व भी रखोंगा हिंदी साहित्य का इतिहास लगभग एक हजार वर्सों का माना जाता है इस एक हजार बर्स के दोरान कबीर के बाद कबीर जैसा कोई दूसरा कभी हिंदी में पैदा नहीं हुआ इसके तीन कारण पहला यह कि कबीर जैसी खरी और खुली भासा में समाज में फैली हुई विशमता रूढ़िबाद और धार्मिक कटरता की आलोचना करते हैं वैसी आलोचना किसी और कभी ने नहीं किये दूसरी बात यह कि कबीर पूरे भारती समाज में ब्याप्त जाती ब्यवस्था का जोरदार सब्दों में खंडन करते हैं और मनुस्य से दूसरे मनुस्य के किसी तरह के भेद को स्विकार नहीं करते हैं इसलिए कबीर समाज में मौजूद भेद भाव के खरे आलोचक हैं तीसरी बात यह है कि कवीर की कविता अनेक रूपों में जन जीवन से जुड़ी हुई कविता पहली बात तो यही कि वे जन भासा के कभी हैं दूसरी बात यह कि वे जन जीवन के कभी हैं तीसरी बात यह कि वे जन संस्कृती के कभी हैं और जन संस्कृती का निर्मान भी किया है उन्हों कभीर के बारे में एक और बात है कि वे किसी भी तरह के धार्मिक भेद भाओ पाखंड दिखावा आडंबर को स्विकार नहीं करते और इन सबका ऐसी भासा में आलोचना करते हैं जो लोगों के दिलो दिमाग को छूती है उनकी अंतरात्मा को जख जोरती है और उनको एक अधिक मानवी समाज के निर्मान की प्रेरना भी देती है एक और बात है कि कभीर की कविता संगीत मै कविता है संगीत के लैताल में बधी हुई इसलिए भारत के एक बड़े गायक कुमार गंधर्म केवल कभीर के पदों को ही गाते थे पर यह भी ध्यान रहे हैं कि वह कभीर के पदों को जीन पदों को गाते थे वे पाठ्छ पुस्तकों में मिलने वाले पाद नहीं हैं बलकि छतीस गड़ के लोक जीवन में प्रचलीत और रमे हुए पद हैं मन मस्तिरो बाताग क्यों बोले मस्तिरो बाताग क्यों बोले मस्तिरो बाताग क्यों बोले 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 कबीर इस प्रकार अखिल भारतिय कभी भी है सीख धर्म के महान गरंथ गुरु गरंथ साहब में सीख गुरुओं के बाद सबसे अधिक सबद और साखियां कबीर दास की ही है दूसरी बात यह है कि कबीर दास के पदो का संग्रह बंगाल के बड़े विचारक छिती मोहन सेन ने किया था यही नहीं रबिन्ना टैगोर ने उनके सो पदों का अंग्रेजी में अनुबाद भी किया था महुट पहले जिस अनुबाद के माध्यम से कबीर भारत के ही नहीं 200 के कभी भी बने यह कबीर का महत्व आप ध्यान में रखें और ताब उनके पदों को साखियों को पढ़ें और उनका अर्थ समझें एक और बात चलते चलते मैं कहना चाहता हूँ परंपरा से यह बात कही जाती है कि कभीर को बहुत लंबा जीवन मिला था वे 1398 इस्वी में पैदा हुए थे और 1518 इस्वी में स्वर्गी हुए या उनका निधन हुआ अब यह पैदा होने का सन और दिवंगत होने का सन विबाद का विशे है पर इससे एक बात तो जाहिर है कि कभीर को लंबा जीवन मिला था कभीर कासी में पैदा हुए थे कभीर रूड हिबाद और अंद्विश्वास का खंडन के ओल कविता में नहीं करते थे अपने जीवन में भी करते थे बनारस में एक अंद्विश्वास है कि जो कासी में मरता है उसे मोक्ष मिलता है पर जो मगहर में मरता है वह अगले जनम में गदहा होता है कभीर दास में इस विश्वास या अंद्विश्वास का कभीता में भी खंडन किया है और अपने जीवन में भी किया उनका एक पद है जो लोका मतिके भोरा रे जो कभीर कासी मरे तो राम ही को निहोरा रे मतलब अगर कासी में मर्न कर ही मुक्ति पाना संभो हो तो राम की भक्ती का अर्थ क्या है इसलिए बाद में कभीर ने लिखा कि जास कासी तास मगहर उसर हरदय राम सत होई माने अगर हरदय में राम है राम से भक्ती है तो कोई कासी में मरे या मगहर में मरे कोई फर्क नहीं पड़ता यह कहते हुए कभीर कासी छोड़ कर मगहर चले गए और वहीं उनका निधन हुआ इसलिए मैंने कहा था कि उपदेश देने वाले कभी तो हिंदी में और दुनिया में बहुत हैं पर अपने जीवन में भी अपने उपदेशों अपनी मान्यताओं अपने सिध्धानतों को लागू करने वाले आदमी आचरन करने वाले कभी बहुत कम हैं उनमें से एक है कभीर लोका मती के भौरारे लोका मती के भौरारे कह कभीर तो नहुरे तन तो रमी परे जिमी कोई रे जसकासी तक मद हर उतल फिर दैराम सती हो इरे आईए अब हम कभीर का पद पढ़ें और उसके आर्थ को जाने को कभीर का पहला पद है मोको कहां ढूड़े बन दे मैं तो तेरे पास में ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना कावे कैलास में ना तो कौन क्रिया कर्म में नहीं जोग वैराग में खोजी होए तो तुर्ते मिलिहों पल भर की तालास में कहे कभीर सुनो भाई साधों सब स्वासों की सांस में मुखो कहां ढूड़े बन दे मैं तो तेरे पास में मुखो कहां ढूड़े बन दे मैं तो तेरे पास में मुखो कहां ढूड़े बन दे मैं तो तेरे पास में ना में मंदिर, ना में मस्जिते, ना में मंदिर, ना में मस्जिते, ना में मंदिर, ना में मंदिर, ना में मस्जिते, ना कहे बे कहे लाश में, वो को कहां ढूंडे रे बंदे, रे रे पाद में, वो को कहां ढूंडे रे बंदे, रे रे पाद में, वो को कहां ढूंडे रे कि इस पद में भी जो आखिरी पंगती है कि कहे कबीर सुनो भाई सादो यह भी संबाद धर्मी पंगती है मतलब संबाद करने की एक्षा से लिखा गया यह पद है और साधूओं को इसलिए संबोधित है कि पहले इस पद में कबीर ने जिन बातों की चर्चा की है और जिनका खंडन भी किया है वो सारे काम साधू संत जादे करते हैं वैसे करते सामानने लोग भी दूसरी बात यह है कि यह पद निर्गुन ब्रह्म की सचाई की ओर संकेत करता है असल में निर्गुन भक्ती साखा के अधिकान लगभग सभी संतों और कभियों ने निर्गुन को क्यों महत्व दिया उसका एक बड़ा कारण यह था कि उस समय भारतिय समाज में मंदीर में छोटी जाती के लोगों और दलितों को जाने का अधिकार नहीं था तो यह निर्गुन संतों ने इसलिए निर्गुन ब्रह्म और आत्मस्थ ब्रह्म मतलब आत्मा को आत्मा में परमात्मा के दर्शन का जो दर्शन दिया उसका कारण यह था कि मंदिर मस्जित काबा कैलास में जाना ही निर्थक है इस्वर को पाना हो तो अपनी चेतना में अपनी आत्मा में अपने भीतर खोज कर भी पाया जा सकता है अब आप पन की पहली पंक्ती से सुरू कीजिए कबीर यह कहते हैं या कबीर से इस्वर यह कहते हैं कि मो को कहा ढूड़ो बंदी मैं तो तेरे पास में तुम मुझे जंगल में पहाड में नदी में मंदिर में मस्जित में काबा मतलब यह इसलाम के लिए है और कहलास हिंदू धर्म के लिए है आप सब लोग काबा का भी मतलब समझते हैं साउदी अरबिया में और कहलास का भी मतलब समझते हैं जहां भागवान संकर का निवास माना जाता है इसलिए इश्वर कह रहे हैं और इश्वर की ओर से ही कबीर कह रहे हैं कि मुझे कहां ढूंड रहे हो जगह जगह मैं तो तेरे पास हूँ तेरे भीतर हूँ तेरे अंतर मन में हूँ, अंतर आत्मा में हूँ, मैं न मंदिर में हूँ, न मस्जिद में हूँ, न काबा में हूँ, न कैलास पर रहता हूँ. मैं किसी क्रिया कर्म में भी नहीं हूँ, साधु संत लोग तरह तरह के क्रिया कर्म करते हैं, कबीर ने तीर्थ और तीर्थ में होने वाले कर्मकांड की भी आलोचना की है, वो बैराग को भी स्विकार नहीं करते हैं, क्योंकि कबीर ग्रिहास्थ और अपने पेशे में लगे हुए संत थे, वो जंगल में और घरदुआर छोड़ कर साधु बने संत नहीं थे, वो कपड़ा बुनते थे, और साथ ही इस्वर का भजन भी करते हैं. क कुछर सी लिधी जीनी वीनी चदरिआ धी, और से भी दी feder च़ंचर शोछ आदा से कर देकर नों लीधी। कबीर के इस पद की आखिरी पंगती है कहे कबीर सुनो भाई साधो मने साधुओं को वो संबोधित कर रहे हैं कि इस्वर जो है प्रतियक स्वास में मनुस्य के निवास करता है और हर आदमी सांस लेता है छोड़ता है तो उसी में खोजो यह साब जोग जाप ताप तिर थाटन आदी आदी क्यों कबीर का एक और पद है लिखा है उन्होंने कि जो खुदाए मस्जीद बसतु है और मुलुक के ही के रा मने अगर खुदा केवल मस्जीद में रहते हैं तो बाकी दुनिया में कौन रहता है तीरत मूरत राम निवासी बाहर करे को फेरा और अगर तीरत के मंदिर की मूर्टी में राम रहते हैं तो बाहर की दुनिया की देखरे कौन करता है जी इसलिए कबीर ने ऐसे तरकों और ऐसे ढंग से अपनी बात कही है कि उनका खंडन करना जल्दी संभों नहीं लगता आईए अब हम कबीर के दूसरे पद को पहले सुनते हैं फिर पढ़ते हैं दूसरा पद ध्यान रखिये कि थोड़ा मुश्किल है इसको ध्यान से पढ़ना पढ़ेगा दूसरी बात ही इस पद में जो खास है पहले भी मैं आपसे कह चुका हूँ कि कबीर की कविता आम जन जीवन की कविता है आम जन जीवन से जुड़ी हुई कविता है तीसरी बात ये है कि वो गरामीड जीवन की कविता है जो लोग गाओं के जीवन को जानते हैं वो ये भी जानते हैं कि गरीब प्राया जोपड़ी में रहता है गाओं का वो उसको कोई महल अटारी तो न उपलब्द है उस अपने में भी उपलब्द नहीं है वास्तविक्ता में कौन का है तो कबीर ने इस पद में एक जोपड़ी का बड़ा रूपक माधा है और उसी के विभिन तत्वों के माध्यम से अपनी बात कहने की कोशिस की है अब मैं आपके सामने पद पढ़ रहा हूँ संतो भाई आई ग्यान की आधीरे भरम की टाटी सबय उडानी माया रहे न बाधीरे हित चित की द्वय थुनी गिरानी मोह बलिंदा तूटा त्रिसना च्छान परी घर उपर कुबुद का भाणा फूटा जोग जुगत कर संतो भाधी निर्चू चुए न पाणी कूड कपट काया का निक्सा हरी की गत्य जब जानी आधी पीछे जो जल बूटा प्रेम हरी जन भीना कहे कबीर भान के प्रगटे उदित भाया तम खीना वित्रो ऐसा है कि अगर आप गाओं के हैं तो एक जोपड़ी और उसकी बनावट पर ध्यान दीजिए तब ये पाद और उसमें मौजूद रूपक आपकी समझ में ठीक से आएगा कबीर कह रहे हैं कि ग्यान की आधी आई इसी प्राकृतिक और मानुवी वास्तविकता को कबीर ने इस पाद में रूपक के रूप में रखा है अब आप पहली लाइन से इस पद पर सोचना शुरू कीजिए मैं पहले भी कह चुका हूँ कि कबीर का प्रतेक पद किसी न किसी को संबोधित है यहाँ फिर वो संतों को संबोधित कर रहे हैं संतों से कह रहे हैं कि संतों ग्यान की आधी आई है जोपड़ी जो होती है उसके चारों और टाटी लगाई जाती है मतलम टाटी बनती है तीन चीजों से खर से सरकंडे से और बांस की फठीयों से उसको रसी से बाधा जाता है तो टाटी खड़ी होती है गाउ में उसको टाटी भी कहते है भोजपुरी में तो घार के भीतर रहने के लाइक बनाने के लिए चारों और से टाटी लगाई जाती है कबीर कह रहे हैं कि जब आधी आई तो मनुस्य के मन में जो तरह तरह के भ्रम हैं वही असल में टाटी की तरह होते हैं कि भीतर ग्यान को आत्म बोध को इस्वर बोध को प्रवेश नहीं करने देते हैं पर जब ग्यान की आधी आई तो पहली बात यही हुई कि भ्रम की जो टाटी है वह उड़ गई और माया उसको बाध कर नहीं रख सकी जो प्रायः जीवन में ब्रक्ती को बाधती है यह जो टाटी है उसको टिकाने के लिए लकडी का या कभी कभी बांस की भी लकडी की या बांस की थून ही लगाई जाती है पतली होती है जिसके सहारे वो टिकती है तो उन्होंने ये भी कहा कि हित्चित की द्वय थून ही गिरा दी जो जो जोपड़ी थी उसमें दो थूनिया लगी हुई थी दो नो और ये द्वी थूनिया चारो और लगी रहती है पर कभीर दो की ही चर्चा कर रहे हैं माने हीत्चित की मने अपने हीत्चित स्वाल्थ की जो थूनी है वो उखड़ गई तूट गई और सबसे अधिक मनुष्य को भ्रम में डालने वाला कस्ट में डालने वाला संसार में भरमाने वाला मोह होता है तो कभीर मोह को असल में जब जोपड़ी बनती है तो कभी बांस की या कभी लकड़ी की है एक मोटा बांस या मोटी लकड़ी पर दोनों और से छपर डाल कर उसको चाया जाता है उसको भोजपुरी में छानी भी कहा जाता है तो जिस लकड़ी पर वो टिकी होती है उसको भोजपुरी में तो धारन ही कहते हैं जो धारन करें धारन कभीर उसको बलिंडा कह रहे है तो कहा कि वही तूट गया मोह का जो बलिंडा है या धारन है वो तूट गई तो जोपड़ी को तो धरासाई या जमीन पर गिरना ही था त्रिसना चान परी घर उपर उपर से त्रिसना का जो चान है छपपर है वो उड़े गई और कुबुद्धी का जो भाड़ा मने बरतन प्राय पहले के जमाने में गाओं में गरीब लोग मिटी के बरतन में ही बहुत सारे काम करते थे खाना बनाना पानी रखना और बहुत सारे तो भाड़ा उसी को कहते थे वो छोटा बड़ा दोनों तरह का होता था तो उन्होंने कहां कि जो दुरबुद्धी का मिटी का बरतन है वो फूट गया उसके बाद चुकी ग्यान की आधी आई थी तो संतों को वह ग्यान मिला तब उन्होंने जोग जुगुती करी संतों बाधी संतों ने बहुत सारे प्रेत्न करके जोग जुगुती मैंने उपाए करके घर को फिर बनाया चाया चपर लगाया और ऐसा लगाया कि जिसमें एक बूद पानी नीचे न चुए क्योंकि बरसा जब होती है और घार में पानी चूने लगे तो न उसमें रहना संभव होता है न सोना संभव होता है न खाना संभव होता है यह सब मैं मित्रों फिर आप से दूसरी तीसरी बार कह रहा हूं कि यह पद आपको बार बार गाओं के गरीब की जिन्दगी की वास्तविक्ता की ओर ले जाता है यह भक्तिकाल की कविता को पढ़ने का एक आर्थ यह भी है कि उसके माध्यम से आप भारत के गरीबी में जीने वाले जन को जाने ग्यान जब मिला तो हिर्दय में जो कपट चाला की चाले चाद मता वो निकल गया हिर्दय से और उसी के साथ इस्वर की गती का ग्यान हुआ इस्वर की लीला का ग्यान हुआ आप इसका अर्थ इस तरह भी कर सकते हैं कि जब इस्वर की गती या लीला का ग्यान हुआ तो हिर्दय से सारा चल चंद धोखा धड़ी का भाव निकल गया अब जैसा मैंने आप से पहले कहा था कि कभी कभी आधी के बाद बरसा भी आती है यहां भी वही हुआ पद में यही है आधी पीछे जो जल बूटा बने आधी के बाद जो जल बरसा पानी बरसा तो उसमें उसको प्रेम का जल है वो उससे जो है हरी या इस्वर का जो जन है भक्त है सेवक है वो पूरी तरह भीग गया मसलम सराबोर हो गया वो इस्वर की भक्ती में इसलिए कबीर कह रहे है कि कहे कबीर भान के प्रगटि माने सूर्ज के प्रगट होने पर निकलने पर जो पहले से थोड़ा सा कमजोर सा छींड सा खीना मने छींड जो अंधकार था वह भी मिट गया और भक्त उसकी आत्मा सब में प्रकास छा गया ग्यान का इस तरह आत्म बोध जगत बोध में बदला और इस्वर बोध में भी बदला यह कबीर के इस महत्पूर्पद का आर्थ है और सारांस है है संतारा हम ना मरे मरी है संतारा हम ना मरे मरी है संतारा हम का मीला जिया वनहारा हम ना मरे मरे है संतारा हम ना मरे मरे है संतारा